हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपको अभय श्रीवास्तव PHP चैनल पे। दोस्तों दोस्तों जैसा कि हम लोगों का PHP बेसिक्स में चल रहा है, तो PHP को कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि PHP में जितने भी टॉपिक हैं उनको स्टेप बाय स्टेप। तो एरे तक हम लोगों ने देख लिया था और उसके बाद अभी लास्ट वीडियो हम लोगों ने कैप्चा देखा था। तो कैप्चा में मैंने वो नंबर वाला कैप्चा आप लोगों को दिखाया था कि जैसे आईआरसीटीसी के वेबसाइट पे पीएनआर स्टेटस जब चेक करने जाते हैं इंडियन रेलवे के साइट पे, तो जो captcha code आता है नंबर वाला जो प्लस माइनस आता है, उस टाइप का लॉजिक हम लोगों ने देख लिया था। अब जो हम लोग लॉजिक देखने वाले हैं दोस्तों, आप मेरे स्क्रीन पे देख रहे होंगे, मैं स्क्रीन को बड़ा करता हूँ दोस्तों, ये रहा। आप मेरे स्क्रीन पे देख रहे होंगे कि इस टाइप का ये captcha code है। अब जैसी पेज ये रिफ्रेश होगा तो आप ये देखिएगा यहाँ पर जो ये कैप्चा है ये चेंज होगा, ठीक है दोस्तों। अब चेंज हो गया और उसके बाद अब यूजर क्या करेगा, सेम captcha code डालेगा A ninety four seven W, sorry A nine four seven, sorry num lock off हो गया शायद दोस्तों मेरा, A nine four seven W and submit security code. तो देखिए दोस्तों ये मैसेज आ गया, सिक्योरिटी कोड is match. चलिए दोस्तों अब जो है मैं अनमैच कर का दिखाता हूँ कैसे होगा। जैसे ये मैं एक्स एम आर है, X M R zero nine R K, मैंने एक एक्स्ट्रा डाल दिया, सिक्योरिटी कोड सबमिट। क्या मैसेज आया, ट्राई अगेन का आया दोस्तों। तो इस टाइप का जो कैप्चा है, इस टाइप का कैप्चा को कैसे क्रिएट करेंगे, इसकी लॉजिक क्या है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग वीडियो को आगे बढ़ाते हैं दोस्तों। दोस्तों मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए <coughs> सब्सक्राइब सब्सक्राइब कीजिए और राइट साइड में सॉरी और राइट साइड में जो बेल आइकन है वो बेल आइकन भी जरूर प्रेस कीजिएगा। <coughs> सॉरी दोस्तों, एक्चुअली दोस्तों जो है प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए। चलिए दोस्तों तो अब मैं वीडियो को आगे बढ़ाता हूँ और captcha code का दिखाता हूँ। जैसे ये देखिए दोस्तों दोस्तों ये जो second captcha dot P H P है जो हमारा यू आर एल है, ठीक है। अब मैं इसमें दिखाता हूँ टेक्स्ट एडिटर में दोस्तों दिखाने जा रहा हूँ आपको। टेक्स्ट एडिटर में मैं आप लोग को दिखाने जा रहा हूँ कि ये जो देखिए दोस्तों सेकंड captcha dot P H P ये हमारा पेज का नाम है, ठीक है। और यहाँ पे कोड दिख रहा है, मैं इस कोड को डिलीट करने जा रहा हूँ और आप लोगों के लिए आपके सामने मैं कोड करूंगा दोस्तों। इसे सेव किया, और अब पेज को रिलोड करता हूँ। देखिए दोस्तों अब पेज पे कुछ नहीं है। चलिए दोस्तों, तो अब मैं आगे बढ़ता हूँ, अपने कोड को शुरू करता हूँ। सबसे पहले मैं एच टी एम एल का कोड लिखूंगा। एच टी एम एल में मैंने यहाँ लिख दिया captcha code, ये captcha code डाल दिया टाइटल में। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे मैं एक बी आर टैग ले लेता हूँ और बी आर टैग के बाद मैं एक डिव टैग ले रहा हूँ और डिव टैग के अंदर में प्री टैग, जो कि फॉर्मेट, फॉर्मेट जो हमारा, जो मैं बनाऊंगा कैप्चा का, उसका फॉर्मेटिंग सही रहेगा वो। ठीक है दोस्तों, अब प्री टैग हो गया, डिव भी हो गया। चलिए अब जो हमारा होगा दोस्तों, मैं ले रहा हूँ फॉर्म टैग और फॉर्म टैग के अंदर मैं action blank method post, method post हो गया दोस्तों। उसके बाद फॉर्म का नेम फॉर्म वन, फॉर्म की आईडी फॉर्म वन, ये फॉर्म का काम हो गया दोस्तों। अब जो फॉर्म के अंदर मैं एक टेबल क्रिएट कर रहा हूँ, उस टेबल में, उस टेबल की जो विड्थ है, विड्थ मैं 400 रख रहा हूँ और बॉर्डर वन, लाइन सेंटर और सेल पैडिंग फाइव, उसके बाद सेल स्पेसिंग वन, उसके बाद क्लास टेबल। ये हम लोगों ने टेबल ले लिया दोस्तों। अब टेबल के अंदर टीआर और इस टीआर के अंदर में टीडी, इस टीडी का जो विड्थ होगा वो 215 ले लिया, 215, और इसके अंदर हम लोगों ने लिखा वैलिडेशन कोड, वैलिडेशन कोड ये लिख लिया दोस्तों। ये टीडी हो गया। नेक्स्ट टीडी में नेक्स्ट टीडी में दोस्तों इस टीडी का जो हम लोग विड्थ रखेंगे, इसका विड्थ मैं 162 ले लेता हूँ और इस टीडी के अंदर मैं php का कोड लिखूंगा जो कैप्चा, कैप्चा को जनरेट करेगा। कैप्चा को जनरेट करने के लिए मैं php का कोड लिखने जा रहा हूँ, php, php close. अब इसके अंदर एक मैंने डॉलर ए आर आर नाम का वेरिएबल लिया, इसमें एक एरे बनाऊंगा और इसमें दो एरे बनेगा दोस्तों, एक तो नंबर के लिए एरे बनेगा और एक ए टू जेड के लिए एरे बनेगा, और उस दोनों एरे को मर्ज करना है, उस दोनों एरे को हमें मिलाना है। तो उसके लिए एरे को मिलाने के लिए एरे मर्ज फंक्शन एक आता है, एरे अंडर स्कोर मर्ज, ये एरे मर्ज फंक्शन आता है। इसके अंदर जो है मैं रेंज लेता हूँ जीरो और हाई रेंज हो जाएगा हमारा नाइन, जीरो से नाइन तक। तो दोस्तों ये एक एरे बन गया। फिर दूसरा एरे मैं लूँगा और इसमें ए लिखूँगा, क्योंकि ये टेक्स्ट है तो हमें डबल कोट या सिंगल कोट में लेना होगा। तो ए हो गया और हाई के जगह पे डबल कोट या सिंगल कोट में जेड। दोस्तों ये हम लोग का एरे बन गया। ठीक है दोस्तों, अब मैं एक वेरिएबल लेता हूँ कैप्चा इक्वल्स टू ब्लैंक। ये मैंने वेरिएबल लिया, ये वेरिएबल लिया दोस्तों। ये ब-, मैं अभी अब कोड कर रहा हूँ, कोड करूँगा उसके बाद फिर आपको समझ में आ जाएगा मैंने ये वेरिएबल क्यों लिया है। एक और वेरिएबल हमें लेना होगा, डॉलर मैं एफ सी लेता हूँ और इस वेरिएबल को भी अभी ब्लैंक रखता हूँ। दोस्तों ये हो गया। चलिए अब मैं क्या करता हूँ दोस्तों, एक फॉर लूप लेता हूँ। एक फॉर लूप अभी मैं का, आप लोग को प्रिंट करा के दिखा रहा हूँ। जो मैंने डॉलर ए आर आर लिया है दोस्तों उसे मैं पेज पे प्रिंट करा के दिखा रहा हूँ। कंट्रोल सेव किया और पेज को रिफ्रेश किया। ये देखिए गाइस, इसे थोड़ा सा मैं, ये देखिए गाइस क्या हुआ, पहला एरे हमारा जीरो से चला और नाइन तक आया। दूसरे एरे में जो है हमारा ए से लेकर के जेड तक आ गया। तो अब इस सभी को मिक्स करके कैप्चा बनाना है। ठीक है दोस्तों, अब मैं इसे कमेंट कर रहा हूँ, सॉरी कमेंट कर दिया। अब दोस्तों एक मैं फॉर लूप लूँगा, फॉर लूप लूँगा, इस फॉर लूप में डॉलर चलेगा आई, डॉलर आई का वैल्यू वन लूँगा और जो डॉलर आई है उसे मैं less than equals to five तक चलाऊंगा, फाइव तक चलाऊंगा, डॉलर आई प्लस प्लस। ये हो गया दोस्तों। अब जो है मैं एक वेरिएबल लूंगा dollar C H equals to dollar A R R का sorry A double R A Y array, sorry array. दोस्तों हम लोग जब व्हाट इज एरे पढ़ रहे थे तो उसमें एरे फंक्शन भी देखे थे। उस एरे फंक्शन में एरे मर्ज भी बताया था और ये एरे रैंड भी बताया था। ये एरे रैंड फंक्शन क्या करता है कि जो एरे का वेरिएबल है उसको रैंडमली चेंज करते रहेगा, उसकी पोजीशन को भी रैंडमली चेंज करेगा और वैल्यू को भी रैंडमली चेंज करेगा। तो ये एरे रैंड फंक्शन इसलिए यूज होता है। और इसके अंदर हम लोग ये डॉलर ए आर आर को पुट कर देंगे। जब ये डॉलर ए आर आर इसके अंदर पुट हो गया तो हम लोग को करना क्या है, एक वेरिएबल होल्ड कराना होगा कैप्चा में, at the rate dollar captcha. ये वेरिएबल मैंने वेरिएबल के अंदर वैल्यू होल्ड कराया, एट द रेट लगाया, इसका मतलब वेरिएबल के अंदर वैल्यू को होल्ड कराया दोस्तों। वेरिएबल के अंदर जब वैल्यू होल्ड हो गया तो इसके अंदर जो हम लोगों ने ऊपर एक कैप्चा वेरिएबल लिया है वो कैप्चा डॉट यानी कॉन्कैटेनेट और डॉलर सी एच जो इसमें से जो हमारा एरे में से आएगा वो डॉलर कैप्चा में भेज दिया। और again same case dollar F C के लिए जो हम लोगों ने दूसरा वेरिएबल लिया है दोस्तों, इसमें भी dollar F C dot dollar captcha dot और यहाँ पे एक कॉमा दे दूंगा कॉन्कैटेनेट करके कि जो एरे से सपोज एरे का जीरो इंडेक्स आएगा दोस्तों, जीरो इंडेक्स इस पे आया है वेरिएबल में, इस वेरिएबल में क्या करेंगे, सॉरी यहाँ कैप्चा नहीं, यहाँ सी एच होगा। तो इस वेरिएबल में तो ये तो कैप्चा में चला गया, तो अब यहाँ पे क्या होगा कि ये डॉलर कैप्चा पहले एरे का जीरो इंडेक्स ऐड होगा, उसके साथ साथ एक कॉमा भी जाएगा, तो जीरो इंडेक्स कॉमा, फिर दूसरा आएगा तो वन इंडेक्स वाला, फिर वन इंडेक्स के साथ भी कॉमा, यानी कि हर एक इंडेक्स के बीच में एक कॉमा मैंने भेज दिया डॉलर एफ सी में। दोस्तों ये जो डॉलर कैप्चा है इसे मैं हिडन फील्ड में लूंगा वैलिडेट कराने के लिए। ये डॉलर एफ सी है इसे मैं व्यू में प्रिंट कराऊंगा। वो कैसे प्रिंट कराऊंगा दोस्तों, चलिए मैं वो लॉजिक बताता हूँ। प्रिंट कराने के लिए सबसे पहले मैं एक डॉलर नैर नाम का वेरिएबल ले लेता हूँ और इसके अंदर php का एक एक्सप्लोड फंक्शन है, वो क्या करता है, स्ट्रिंग को एरे में कन्वर्ट करता है, स्ट्रिंग को एरे में कन्वर्ट करता है। तो दोस्तों हमें, हमें मिल क्या रहा, सबसे पहली बात दोस्तों मैं इसे कमेंट करता हूँ, ये जो डॉलर एफ सी है ना, हम इसको यूज करने वाले हैं। तो मैं दोस्तों आप लोग को दिखा देना चाहता हूँ कि print underscore R dollar F C, sorry print नहीं होगा, इको डॉलर एफ सी, ये एरे नहीं, ये तो वेरिएबल है, तो इको कराना होगा। अब दोस्तों मैं इस पेज को रिफ्रेश करने जा रहा हूँ दोस्तों। Okay, unexpected at the rate line number 27 में दोस्तों ये एरर दिखा रहा है, unexpected at the rate. Okay दोस्तों, हाँ एरर आएगा क्योंकि इस लाइन में मैंने टर्मिनेट नहीं किया था इस लाइन को। इसे सेव किया और रिफ्रेश करता हूँ दोस्तों, आ गया दोस्तों। देखिए तो क्या जीरो इंडेक्स के साथ एक कॉमा आया, वन इंडेक्स के साथ एक कॉमा, टू इंडेक्स के साथ कॉमा, थ्री इंडेक्स के साथ कॉमा और फोर इंडेक्स के साथ कॉमा, हर एक के साथ कॉमा आ गया दोस्तों। ये इको हमने कराया। चलिए अब एक नैर नाम का जो वेरिएबल लिया है उसे एक्सप्लोड, अब उस स्ट्रिंग को एरे में कन्वर्ट करना है, बट क्या है हमारा स्ट्रिंग के साथ तुरंत बाद कॉमा आ रहा है, तो कॉमा के बाद जो भी स्ट्रिंग है उसको एरे में कन्वर्ट कर दो। तो कॉमा के बाद जो भी स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग हमारा क्या है डॉलर एफ सी, उसको एरे में कन्वर्ट कर दो, बस यही है। अब क्या करना है, जब डॉलर, डॉलर नैर में आ गया तो एक फोर लूप लेंगे और ये लूप, ये जो लूप है ये जीरो से चलेगा और लेस देन फाइव तक। दोस्तों ध्यान दीजिए, ऊपर में मैंने less than equals to five तक चलाया था, यानी कि जीरो से लेकर फाइव इंडेक्स तक जाएगा ही जाएगा, बट यहाँ लेस देन फाइव है, ये जीरो से फोर तक जाएगा, फाइव को स्किप कर देगा, फाइव के आगे जाएगा ही नहीं, फाइव तक ही नहीं जाएगा, फोर तक जाएगा, फाइव नहीं जाएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों अब जो है मैं करता हूँ और dollar nar of I, nar of dollar I terminate, और इसे प्रिंट करा देता हूँ। ये जो मैं प्रिंट करा रहा हूँ ये मैं करा रहा हूँ यूजर के लिए प्रिंट करा रहा हूँ दोस्तों। अब इसे सेव करता हूँ और रन कराता हूँ दोस्तों। ओके, तो, अ, syntax error unexpected dollar F C. चलिए दोस्तों देखते हैं। ओके, यहाँ पे दोस्तों कॉमा छूट गया, save and refresh. Okay, unexpected dollar I line number thirty three. Okay, line number thirty three यहाँ पे बता रहा है दोस्तों, तो देखते हैं अनएक्सपेक्टेड डॉलर।
Dollar I termination, termination तो लगा ही है, I plus plus, I plus plus भी कर रहा है दोस्तों। डॉलर एफ सी आया। ओके, यहाँ देखिए दोस्तों फॉर लूप के बाहर हमने फाइव लिखा है, इसलिए एरर दिखा रहा है। अब इसे रिफ्रेश करता हूँ। ओके, अभी भी एरर आ रहा है, सेव नहीं किया क्या हमने? सेव किया एंड रिफ्रेश, अभी भी एरर है दोस्तों लाइन नंबर थर्टी थ्री में। ओके, यहाँ भी एरर है दोस्तों, ये फाइव यहाँ भी है। सेव किया एंड रिफ्रेश, आ गया दोस्तों। देखिए ये कैप्चा आ गया। अब जितनी बार पेज रिफ्रेश होगा ये कैप्चा आपका चेंज होगा, टेक्स्ट एंड न्यूमेरिक दोनों आ रहा है। चलिए दोस्तों, तो ये हम लोगों ने यूजर के लिए बना लिया कैप्चा। अब मुझे क्या करना है, एक कंडीशन चेक करना है कि इफ मैं एक काम करता हूं दोस्तों, अम, मैं एक काम करता हूं, ये जो टी आर है इस टी आर के बाद एक टी आर पहले स्टार्ट करता हूं, उस टी आर में, उस टी आर के अंदर टी डी और टी डी में enter the above code, enter the above code here, ये दे दिया दोस्तों। अब दूसरा टीडी एक बनाऊंगा और इस टीडी में input type equals to text, name equals to मैं आईएमजी ले लेता हूं और type equals to, sorry type तो टेक्स्ट ले रखा है, नेम हमने आईएमजी ले लिया है, बस दैट्स इट, हमें इतना ही का जरूरत है दोस्तों। अब जो है ये टीआर कंप्लीट हो गया। अब दूसरा एक टीआर लूंगा, इस टीआर के अंदर एक टीडी लूंगा, उस टीडी में कॉल स्पैन टू होगा और input type equals to submit, name equals to match and value, sorry value equals to submit, value equals to submit.
security code, submit the security code, submit the security code, ये डाल दिया दोस्तों। चलिए अब मैं पेज को थोड़ा नीचे लाता हूँ दोस्तों। ये हम लोगों का, मैं पेज को अब रिफ्रेश कर रहा हूँ दोस्तों, दिखाता हूँ। तो सेव नहीं हुआ आई थिंक, पेज, पेज को सेव किया एंड दोस्तों ये देखिए सबमिट द सिक्योरिटी कोड आ गया दोस्तों। अब जो है हम लोग, अब जो हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, इसमें टी आर हो गया, टेबल हो गया, टेबल के बाद फॉर्म है, फॉर्म के अंदर ही मैं एक इनपुट लूंगा और type equals to hidden, hidden ले लिया और इसमें name equals to H I D ले लिया और वैल्यू इक्वल्स टू दोस्तों value equals to echo, value equals to echo दोस्तों, वैल्यू इक्वल्स टू इको में डॉलर कैप्चा, दैट्स इट, बस इतना ही करना है दोस्तों। और ये हम लोगों का captcha code लगभग रेडी हो गया। अब केवल मुझे ये वैलिडेशन लेना है कि यूज़र जो भी यहाँ पे टेक्स्ट डाले इसको देख करके, तो इसके क्लिक पे मुझे वो मैच कराना है। अगर मैच किया तो ठीक है, नहीं मैच किया तो एरर का मैसेज, ट्राई अगेन का मैसेज आ जाए। तो चलिए दोस्तों करते हैं। अब उसके लिए लॉजिक हम लोग लिखते हैं। लॉजिक लिखने के लिए उसके लिए सबसे पहले इफ सेट और इस सेट के अंदर dollar button name dollar underscore post, हमारा फॉर्म का मेथड जो है दोस्तों वो पोस्ट है। देखिए ऊपर में आएंगे दोस्तों, देखिए फॉर्म का मेथड हमारा पोस्ट है, तो हमें यहाँ भी वही मेथड लेना होगा। और इस स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर में सिंगल कोट या डबल कोट में बटन का नाम, बटन का नाम मैच है तो मैच करता है, ठीक है, मैच करता है तो इफ के अंदर जाएंगे, मैच करता है तो इफ के अंदर जाएंगे, फिर इफ के अंदर एक और इफ कंडीशन लेंगे कि if, if dollar underscore post से हमने जो टेक्स्ट बॉक्स, ये जो दोस्तों आईएमजी लिया है, आईएमजी वाला जो टेक्स्ट बॉक्स है उसमें जो टेक्स्ट यूजर ने टाइप किया है वो equals equals dollar underscore post से ठीक है दोस्तों, डॉलर अंडरस्कोर पोस्ट से जो हिडन फील्ड में है, ठीक है, मैं ट्रिपल इक्वल्स टू पहले लेके देखता हूँ दोस्तों, नहीं डबल इक्वल्स टू देखता हूँ, उसके बाद ट्रिपल इक्वल्स टू में भी मैच कराऊंगा। ठीक है दोस्तों, अगर ये दोनों मैच करता है तो इको इको करना क्या है दोस्तों, अगर मैच करता है तो इको मैं एक पहले बी आर टैग ले लेता हूँ, इसके अंदर फॉन्ट टैग और फॉन्ट टैग का कलर जो है मैं ब्लू रखता हूँ, और इसे डबल कोट तो हमारा बाहर है तो अंदर सिंगल कोट होगा दोस्तों, अंदर सिंगल कोट होगा दोस्तों। तो सिंगल कोट के लिए दोस्तों ये सिंगल कोट दिया और इसमें हम लोग लिखते हैं security security code matched, security code matched और font tag close, sorry font tag close कर दिया दोस्तों। ठीक है, और उसके बाद फिर एल्स ब्लॉक, ये जो इफ मैच कर गया तो ठीक है, नहीं तो फिर वो एल्स ब्लॉक में जाएगा। तो एल्स ब्लॉक हम लोग लिख देते हैं इको, और यहाँ पे font colour equals to red और यहाँ पे ट्राई अगेन, ट्राई अगेन का मैसेज दे दिया दोस्तों, और इसका कल, टेक्स्ट का कलर रेड हो जाएगा दोस्तों। दैट्स इट, हम लोगों का captcha code लगभग रेडी हो गया। चलिए दोस्तों, तो अब हम लोग चेक करते हैं। Okay, syntax error unexpected, line number 45। Okay दोस्तों, तो हम लोगों ने यहाँ पे टर्मिनेशन नहीं दिया था, टर्मिनेशन नहीं दिया था दोस्तों। चलिए बूम गाइस, ये देखिए हम लोग का लगभग अब रेडी हो गया है। अब हम लोग क्या करेंगे, चलिए अब ये जो कैप्चा ये मैं डालता हूँ four eight V I H and submit security code. देखिए दोस्तों, सिक्योरिटी कोड मैच्ड। अब जैसी मैच्ड हो गया तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, अगर वो मैच करता है ठीक है, तो उसके बाद आप नेक्स्ट दूसरे पेज को लॉग रिडायरेक्ट करना चाहते हैं तो हेडर लोकेशन कर दीजिए, और अगर मैच नहीं करता है तो, तो एल्स ब्लॉक में आएगा ही। तो इसके बाद आपको जो लॉजिक लगाना है यहाँ पे लगा सकते हैं दोस्तों। तो मैंने यहाँ तक दिखा दिया। अब मैं कैप्चा को जो है रॉन्ग डाल के दिखा रहा हूँ, जैसे आई एट जीरो एल ये डाला, ट्राई अगेन, ये रहा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो हम लोगों ने ये देख लिया। अब मैं आ, दोस्तों डिस्कस कर रहा था कि ट्रिपल इक्वल्स टू डाल के देखूंगा। ट्रिपल इक्वल्स टू डाला, सेव किया और पेज को रिफ्रेश। अब सही डालता हूँ, P eight two Y five, sorry P eight two Y five and submit. Security code match, triple equals to में भी कोई इशू नहीं है। And W R Y five Z, submit, try again दोस्तों। चलिए ये तो हो गया। अब मैं क्या करता हूँ, ट्रिपल इक्वल्स टू है। अब जो है जैसे ये मेरा एफ है, ठीक है दोस्तों, तो एफ को मैं small F eighty three small Q K match करता है, नहीं मैच किया, ट्राई अगेन। ठीक है, ये कब हुआ, हमने तो कोड सेम डाला था, ट्रिपल इक्वल्स टू है। चलिए फिर से एक बार टेस्टिंग करता हूँ, एच के ट्वेंटी थ्री आई हमने स्मॉल में लिया है, ये कैप्स ये कैपिटल में है। अब इसे सबमिट करते हैं, ट्राई अगेन का मैसेज आ गया। ये कब हुआ दोस्तों, ट्रिपल इक्वल्स टू है। अब डबल इक्वल्स टू में ये सेम चीज करके देखता हूँ। मैंने सेव किया और पेज को रिलोड करवा लिया। ठीक है दोस्तों, अब देखिए जैसे यहाँ पे मैं डालता हूँ स्मॉल में P N Z N V और सबमिट। ओके, इसमें भी वो मैसेज दिखा रहा है। फिर से एक बार ट्राई करता हूँ, डबल इक्वल्स टू है A N eight L L and submit, try again. तो डबल इक्वल्स टू लो या ट्रिपल इक्वल्स टू लो, वो तो वैलिडेट करेगा ही करेगा कि आप टेक्स्ट कैसा भेज रहे हैं उसके ऊपर। तो दोस्तों ये तो था हमारा captcha code का एक और वीडियो इस टाइप का captcha code के लिए, टेक्स्ट और न्यूमेरिक दोनों मिला करके जो captcha code आता है। तो दोस्तों ये वीडियो हमारा कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर अच्छा लगा तो लाइक बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा दोस्तों। और हाँ दोस्तों, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए, जिससे उन्हें भी हेल्प हो जाए वेब डेवलपमेंट सीखने में एंड वेब डिजाइनिंग सीखने में दोस्तों। और दोस्तों आपको अगर इस captcha code का source code चाहिए होगा तो आप अपना email id comment box में डाल दीजिएगा, मैं आपको इसका कोड मेल कर दूंगा दोस्तों। हमारे वीडियो के साथ बने रहे, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़रूर अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए दोस्तों।